आपने दुबई के जंक यार्ड्स के बहुत सारे वीडियोस और इमेजेस देखी होंगी, जहाँ पे ऐसी लग्जरी कार्स को अबेंडन छोड़ दिया जाता है। लेकिन अगर मैं कहूँ कि ये जो सारी इमेजेस आप अभी देख रहे हैं, वो सारी दुबई की नहीं, इंडिया की हैं। शौक लगता है ना? इंडिया में पहले से ही इतनी स्पोर्ट्स कार्स अवेलेबल ही नहीं है। तो कैसे इंडिया के जो स्पोर्ट्स कार्स ओनर्स हैं, वो अपनी car को अबेंडन करना अफोर्ड कर पा रहे हैं? आखिर वो क्या रीजंस है जिनकी वजह से इंडिया भी जो है, वो दुबई की तरह एक स्पोर्ट्स एंड लग्जरी कार्स का graveyard बनते जा रहा है। डोंट वरी, हम बताएंगे आपको ए टू जेड सारे फैक्टर्स इस वीडियो के एंड तक बताए जाएंगे, जिसकी वजह से इंडिया के जो स्पोर्ट्स कार्स ओनर्स हैं वो अपनी car को ड्राइव करने से ज़्यादा अबेंडन करने में प्रॉफिट समझ रहे हैं। इंडिया में अगर किसी को एक स्पोर्ट car परचेज करनी होती है तो उसके पास ज़्यादा ऑप्शंस अवेलेबल ही नहीं होते हैं, क्योंकि Indian market में बहुत ही कम ऐसी स्पोर्ट कार्स हैं जिसको Indian market के लिए लॉन्च किया गया है। ऐसे में अगर किसी को एक ऐसी स्पोर्ट car लेनी होती है जो इंटरनेशनल मार्केट्स में पहले ही लॉन्च हो चुकी है, तो उसके लिए बस दो ही ऑप्शन उसके पास बच जाते हैं। या तो वो किसी third party second hand car dealer से कॉन्टैक्ट करे, या फिर वो अपने लिए एक नई car यूके जैसी किसी भी कंट्री से इंपोर्ट करा सकता है। आपको इस ऑप्शन से एक नई car तो मिल जाती है, बट ये जो ऑप्शन होता है वो सबके लिए अफोर्डेबल नहीं होता है। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, अब इसको आपको जानने के लिए आपको एक छोटा सा पार्ट कस्टम ड्यूटी का समझना पड़ेगा। तो according to Indian custom duty, आप अगर किसी भी फॉरेन कंट्री से एक car को इंपोर्ट करा रहे हो तो उस car के रिटेल प्राइस का 165% एज अ कस्टम ड्यूटी आपको इंडियन गवर्नमेंट को टैक्स पे करना पड़ेगा। फॉर एन एग्जांपल, अगर मैं एक car इंडिया में इंपोर्ट करता हूँ जिसकी वैल्यू 24 लैक्स है, तो मुझे कितना कस्टम ड्यूटी पे करना पड़ता है इंडियन गवर्नमेंट को? तो फॉर एन एग्जांपल, अगर मैं एक 24 लाख की car को इंडिया में इंपोर्ट करता हूँ तो इंडियन कस्टम ड्यूटी के हिसाब से मुझे 33 लैक्स पे करने पड़ते हैं। और अगर टोटल कॉस्ट की बात की जाए इंक्लूसिव टैक्स, तो मुझे 24 लाख की जो car है वो टैक्स के होने के बाद 57 लाख हो जाती है अप्रॉक्सीमेटली। तो मतलब मुझे 165% मोर पे करने पड़ रहे हैं अपनी car को लीगली इंपोर्ट करने के लिए इंडिया में उसकी रिटेल वैल्यू से। बहुत सारे लोग अपनी car को इंडिया में इंपोर्ट करा भी लेते हैं इतने ज़्यादा जो टैक्सेस है उनको पे करने के बाद, बट इंडिया की जो जोग्राफिकल क्लाइमेटिक कंडीशन है उसकी वजह से इंडिया में बहुत ही एक्सेसिव गर्मी पड़ती है as compare to the countries जहाँ पे ये जो कार्स है उनको मैन्युफैक्चर किया जाता है, जिसकी वजह से car को इंपोर्ट करने के बाद कुछ दिन चलने के बाद इनके इंजन जो है वो ऑटोमेटिकली ब्रेक डाउन होने स्टार्ट हो जाते हैं, क्योंकि ये जो कार्स है वो इंडिया के कंडीशन के हिसाब से बनाई नहीं जाती है, उनको इतनी एक्सेसिव हीट में ऑपरेट करने की कैपेबिलिटीज़ ही नहीं होती है। और इन कार्स को इन कंडीशन में सर्वाइव करने के लिए इंजन में कुछ मॉडिफिकेशंस करने की जरूरत पड़ती है। According to Indian motor vehicle act, engine mods India में इलीगल है, तो ऐसे में ओनर के पास बस एक ही ऑप्शन बच जाता है कि वो अपनी car को स्टॉक इंजन पे ही चलाए। बट इंडियन क्लाइमेटिक कंडीशन की वजह से इन कार्स के इंजन बार बार ब्रेक डाउन हो जाते हैं और मार्केट में बहुत ही कम स्पेयर पार्ट अवेलेबल होने की वजह से कई बार इन car के ओनर्स को चार चार महीने की वेट करनी पड़ती है, जो इन car के ओनर्स को बहुत ही ज़्यादा फ्रस्ट्रेट कर देती है। इतने ज़्यादा पैसे लगाने के बाद भी वो अपनी car को चार चार महीने चला ही नहीं सकते हैं, जो बहुत ही ज़्यादा फ्रस्ट्रेटिंग होता है। और इंडियन रूल्स के हिसाब से वो अपनी car में मॉडिफिकेशन भी नहीं करवा सकते हैं, जिनकी वजह से इनकी car के इंजन बार बार ब्रेक डाउन होते हैं और तीन चार महीने का इनको हर बार वेट करना पड़ता है स्पेयर पार्ट्स के लिए। तो कहीं ना कहीं ये सब जो वजह है, इनकी वजह से इस car के ओनर्स होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं और वो अपनी car को अबेंडन करना ही ज़्यादा प्रॉफिटेबल समझते हैं। और जो सेकंड फैक्टर है वो है India's poor road condition. India के रोड कंडीशंस जो है वो बहुत इतने पुअर है कि आपको इंडिया के रोड्स में कई जगह बहुत ही बड़े बड़े गड्ढे देखने के लिए मिल जाते हैं। और ये जो कार्स होती हैं इनकी जो ग्राउंड क्लियरेंस होती है वो बहुत ही कम होती है। और कई बार इन कार्स के जो ओनर होते हैं इन car को शो ऑफ करने के लिए बस बहुत ही हाई स्पीड में इन कार्स को चलाते हैं और बहुत ही रैश ड्राइविंग करते हैं, जिनकी वजह से कई बार इन कार्स के जो टायर्स होते हैं वो उन गड्ढों में चले जाते हैं और इन कार्स के कंट्रोल खोने की वजह से इनकी एक्सीडेंट भी हो जाती है। और इतने सारे पैसे लगा के अगर कोई इंसान एक car को इंडिया में इंपोर्ट करा रहा है, मतलब कि वो एक नॉर्मल बंदा नहीं है, तो कई सारे केसेस में इन कार्स के जो ओनर होते हैं वो या तो बड़े फिल्म स्टार्स या तो कोई बड़े पॉलिटिशियंस या फिर कोई बड़ा बिजनेसमैन या फिर उनके बच्चे होते हैं। तो इन लोगों की एक ब्रांड वैल्यू भी होती है, जिनको बचाने के लिए वो एक्सीडेंट के समय ही उस car को वहीं छोड़ के वहाँ से निकल जाते हैं, जिसकी वजह से उनकी ब्रांड वैल्यू को कोई खतरा ना हो और उन car को कभी भी वापस लेने भी नहीं जाते हैं। और ऐसा एक एग्जांपल हमें दिल्ली के इंडिया गेट के पास देखने के लिए मिलता है, जहाँ पे एक चार करोड़ की लैम्बोर्गिनी का इंडिया गेट के पास एक्सीडेंट हो जाता है। जब पुलिस एक्सीडेंट स्पॉट पे पहुँचती है तो ना ही उन्हें वहाँ पे ड्राइवर मिलता है, ना ही car की नंबर प्लेट मिलती है, दोनों ही स्पॉट से मिसिंग होते हैं। तो ये एग्जाम्पल है एक ब्रांड वैल्यू बचाने का, जहाँ पे एक एक्सीडेंट की वजह से अपनी ब्रांड वैल्यू को खतरा ना हो, उसके लिए car को टोटली अबेंडन कर दिया गया है। car एक यार्ड में सड़ रही है, ना उसके बारे में पता किया जा रहा है ना कुछ, इस car को टोटली अबेंडन कर दिया जा रहा है। तो ये कुछ रीज़न है जिसके वजह से इंडिया भी कार्स का graveyard बनते जा रहा है। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा और comment करके बताइएगा अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी और फ्यूचर में किस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए।